सप्लाई के पीक सीजन होने के बावजूद प्रमुख उत्पादक राज्यों की महत्वपूर्ण मंडियों में आवक की रफ्तार सुस्त पड़ने तथा कीमतों में तेजी मजबूती का माहौल बनने से चिंतित केंद्र सरकार अब देसी चना पर स्टॉक लिमिट लागू करने पर विचार कर सकती है। चना का थोक mandi bhav सरकार द्वारा निर्धारित न्यूनतम समर्थन मूल्य पाँच हजार चार सौ चालीस रुपये प्रति क्विंटल से करीब पैंतीस प्रतिशत ऊंचा चल रहा है। घरेलू उत्पादन में गिरावट आने तथा किसानों द्वारा स्टॉक रोके जाने से चना की सप्लाई कम ही रही है। दरअसल देश में दलहनों के कुल उत्पादन में चना का योगदान 50 प्रतिशत के करीब रहता है। सरकार देसी चना के शुल्क मुक्त आयात की अनुमति पहले ही दे चुकी है, लेकिन घरेलू बाजार पर इसका कोई मनोवैज्ञानिक असर नहीं पड़ रहा है। केंद्र सरकार के पास चना का स्टॉक कम रह गया है और इस बार सरकारी खरीद भी बहुत कम हुई है। मध्य प्रदेश एवं राजस्थान जैसे प्रमुख उत्पादक प्रांतों में चना का भाव बढ़कर 7,200 से 7,300 रुपये प्रति क्विंटल के ऊपरी स्तर पर पहुंच गया है, जबकि निकट भविष्य में इसमें ज्यादा नरमी आने की संभावना नहीं है। हाल के वर्षों में पहली बार चना का दाम उछलकर सात हजार रुपये प्रति क्विंटल से ऊपर पहुंचा है। केंद्रीय कृषि मंत्रालय के अनुसार चना का उत्पादन घटकर इस बार 121 लाख साठ हजार टन रह गया, जबकि उद्योग व्यापार क्षेत्र का मानना है कि वास्तविक उत्पादन 100 लाख टन से भी कम हुआ है। ऐसे में अब बाजारों में ये चर्चा है कि जल्द ही चने पर स्टॉक लिमिट लग सकती है। Bureau report, market times TV.